हाई गाईज, Empower of Blind YouTube चैनल पर आपका स्वागत है गाईज यार, हम लोग अपने मोबाइल फोन वगरा में बहुत सारे PDF to Word, Word to PDF ऐसे Converter खोजते रहते हैं और हमें कहीं न कहीं कोई न कोई जरूरत पढ़ती रहती है लेकिन अगर यही आपको laptop या अपने computer में जरूरत पढ़े तो कई बार आप ये नहीं कर पाते हैं और कई सारे लोग कर भी लेते हैं इस वीडियो में आपको मैं एक easy तरीका बताने वाला हूँ जिसके थुरू आप अपनी कोई भी Word फाइल को PDF में convert कर सकते हैं वो भी accessible format में अगर उस Word फाइल के अंदर आपने कोई table को attach करके रखा होगा तो उस PDF में वो table भी बन के आएगी अगर आपने उस Word document के अंदर कोई heading बना के रखा होगा तो वो heading भी आएगी अगर आपने कुछ उस MS Word में bullet, numbering जो भी आप formatting करके रखे होगे वो उस PDF में आएगा यानि कि हम इसे कह सकते हैं कि एक accessible PDF कैसे बनाएं या फिर एक accessible PDF को कैसे convert करें अपने Word documents से तो इस वीडियो में आज मैं यही बताने वाला हूँ अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को like जरूर करना क्योंकि यह informative वीडियो के साथ में बहुत ही useful है आपके लिए अब आपके लिए कोई भी Word फाइल से PDF बनाने के लिए सबसे पहले तो आपके पास एक Word document होना चाहिए जैसे कि मैं यहाँ पर enter की press करता हूँ अब यह हमारे पास एक Microsoft Word document की file है इसके अंदर मैंने कुछ लिख के रखा है आप अपने according कुछ भी अपने word file के अंदर लिख सकते हैं या फिर आपके पास लिखा हुआ है तो आप उसका PDF बना सकते हैं accessible PDF अब इस पर मैं enter की press करता हूँ और यह कुछी समय में open हो जाए open हो रहा है word अब यह मेरा word file open हो गया है What is CRM है यह इस तरीके से इसके अंदर कुछ लिखा हुआ अब इसके अंदर मैंने कुछ heading भी बना के रखा है वह आपको मैं example दिखाता हूँ अब यहापे मैं H की press करता हूँ यह मैंने कुछ headings बना के रखी है अब इसको मैं एक PDF में convert करता हूँ उसके बाद देखूँगा कि यह headings मुझे मिलती है या फिर नहीं अब इसे हमें PDF में convert करने के लिए आपके पास दो options रहेंगे पहली बात अगर आपका Microsoft Office 2010 या उससे उपर का है तब आप इस option को use कर सकते हैं जो तरीका में आपको बताने वाला हूँ सबसे पहले आपको अपने computer में alt के साथ में f key press करना होगा या फिर f12 इन दोनों में से कोई भी आप एक key press कर सकते हैं अब यहां पर alt f key मैंने प्रेस किया अब यहां पर आपको save as का option मिलेगा इस पर enter key press कर देना है यहां पर shift tab देके आपको इसका name दे देना है लिब ऑको आपको ओपको लिब एको आप्रेस्ट पाराव थप्रेस्टOh धege में उज हैं छूर् सबस्तिव सबस्ट एक करत दोनों एको यदूर्ट तो यहां पर मारा रेसंट रिव्यू हरा इसले में से इसकेब बटन दबाता हूं और यहां पर में दुबारा से इसे प्रेस कर रहा हूं अब यहां पर में F12 की प्रेस कर लेता हूं तो यहां पर CRM English Notes लिखा हुआ है अब इसका मैंने नाम हटा दिया मैंने यहां पर new file लिख लिए है उसको CRM लिख देता हूं अब यहां पर मैं टैप की प्रेस करता हूं अब यह मेरा PDF डाकुमेंट ओपन हो रहा है अब यह PDF डाकुमेंट ओपन हो गया है और Microsoft Edge में ओपन भी हो गया है अब यहां पर मैं Edge प्रेस करता हूं क्या वही PDF है आपको पहले तो दिखा देता हूं अब यहां पर एच प्रेस करता हूं अब यहां पर Edge प्रेस करता हूं अब यहां पर देखें उसी फोडर के अंदर दो फाइल एक इसका टाइप सुनाता हूं Microsoft PDF document हो गया है यह English Notes यह हमारा Word file हो गया अब यह मेरा PDF हो गया और बहुत देखें यह लोड़ इंप्लीट हो रहा है PDF अब यहां पर मैं दूसरे पेज में जाओंगा तो अलग जो हेडिंग थी वो भी आएंगी इस तरीके से आप किसी भी वर्ड फाइल को अपने PDF फाइल में कर सकते हैं with format with heading with table उमिद करता हूं कि यह वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो इसे लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना बूले क्योंकि आपके लिए ऐसे ही यूस्फुल content लेकर आतार हूंगा